भगवान स्रीकृष्ण का वाँ परम सत्रू जो बने का कल की आवतार का परम मित्र दोस्तो कल की आवतार जो अकिले ही कली पुरुस को असाने से हरा सकते हैं लेकिन फिर भी कली पुरुस को हराने में भगवान की साहता के लिए साथ चिरन जीवी आज भी जीवी थैं इनी साथ चिरन जीवियों में से एक जो भगवान की साहिता कर कलीपुरुस को हराने में एक आम भूमिका निभाएंगे वहा कभी भगवान स्रीकृष्ण के परम सत्रू भी हुआ करते थे दोस्तो वहा चिरन जीवियों है गुरुद रुनाचारी के पुत्र अस्वत्थामा महा भारत में कई योधाओं ने अस्वत्थामा के समान ही कई महापाप किये थे लेकिर उनमें से केवल अस्वत्थामा को ही इतना भायंकर स्राप देने के पिछे भगवान स्रीकृष्ण का कोई न कोई मकसद जरूर होगा या कह सकते हैं कि इतने महान गुरू के पुत्र होने के बावजूद अस्वत्थामा को करों का साथ देना पड़ा लेकिन कल की अवतार में कली पुरूष्ण को हराने में भगवान की मदद करने का वारं सोभाग भी अस्वत्थामा को मिलेगा तथा इससे अस्वत्थामा को सभी पापों से मुक्ते भी मिल जाएगी दोस्तों स्रिबास्वत्थामा को ही इतना भयंकर साब देने के पिच्छे क्या कारण हो सकता है आप अपनी राय कमेंट करके जरूर बताईएगा